जय हिंद। आज हम देखेंगे gyan bindu gs का जो वर्दी लेकर के रहेंगे सीरीज जो चल रहा है gyan bindu gs पे, उसका practice set नंबर यह जो है आठ है। तो इस पर हम लोग ध्यान देंगे। इस practice set में जो है साठ प्लस अगर नंबर आते हैं तो आप जो है क्वालिफाई समझेंगे अपने आपको बिहार एस आई पी टी के लिए। यह सेट जो है पूर्ण रूप से दो हज़ार तेईस से अप टू डेटेड है। इसमें सभी प्रश्न जो है करंट वगैरह सब बिहार जो भी जीके वगैरह हैं सब दो हज़ार तेईस से अप टू डेटेड है। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न कि निम्नलिखित में से भिन्न को पहचानें। तो भिन्न कौन सा है? तो चिमटा भिन्न है। तो इसका रीजन क्या है? हैंडपंप, पिलास, सिंडासी। यह प्रथम श्रेणी का उत्तोलक है, जबकि चिमटा जो है यह तृतीय श्रेणी का उत्तोलक है। क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे, रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित करता है, तो वह कौन करता है? तो मोमबत्ती जो है वह रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित करता है। क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो देखते हैं क्या है। पहला कथन है, किसी उपग्रह की कक्षा चाल बढ़ाने से परिक्रमण काल बढ़ती है। दूसरा है, किसी उपग्रह की कक्षीय परिधि परिधि घटाने से परिक्रमण काल जो है घटती है। तो इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो यह इनमें से जो है कोई भी कथन सत्य नहीं। इसका right answer option number D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार देखेंगे, यदि द्रव का प्रवाह का वेग उसके क्रांतिक वेग से अधिक होता है तो उसका प्रवाह निर्भर करता है। तो उसका प्रवाह जो है वह उसकी पृष्ठ घनत्व पर करता है। क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे, निम्नलिखित में से विद्युत चुंबकीय तरंग के संबंध में कौन सा असत्य है? तो वह कौन सा असत्य है? तो इसकी प्रकृति जो है धनात्मक होती है, यह गलत है। बाकी इसका तीनों जो है सही है। यह अनुप्रस्थ तरंग होती है, इसकी अवधारणा मैक्सवेल ने दिया था, यह भी सही है। यह फोटोन की बनी होती है, यह तीनों सही है। क्वेश्चन नंबर छः देखेंगे कि ध्वनि दिन की अपेक्षा रात में अधिक दूरी तक सुनाई देती है, इसका कारण क्या है? तो इसका मुख्य कारण जो है अपवर्तन है। क्वेश्चन नंबर सात देखेंगे, ताप गति का प्रथम नियम का संबंध है। तो जो ताप गति का प्रथम नियम का संबंध जो है यह ऊर्जा संरक्षण के नियम से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे, कांच की लेंस को जब पानी में डुबोया जाता है तो कौन सा प्रभाव दिखाई देता है? तो उसमें जो है हमें लेंस की क्षमता घटती नज़र आती है। क्वेश्चन नंबर नौ देखेंगे कि जब विद्युत परि प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है तो इसमें विद्युत धारा का मान होगा, विद्युत धारा का मान जो है वह समान रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस देखेंगे, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या है? तो सभी जानते हैं कि चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक जो है वह मैक्सवेल होता है। मैक्सवेल, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक मैक्सवेल या उसे ही वेबर कहा जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा मैग्नीशियम का कोर इलेक्ट्रॉन है? तो मैग्नीशियम का कोर इलेक्ट्रॉन जो है दो और आठ होता है। क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे, सहसंयोजी यौगिक के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो उनमें से जो है वह यह जल में घुलनशील होते हैं, यह गलत है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखेंगे कि नदी का गंदा जल उदाहरण है। तो जो नदी का जल है वह निलंबन विलयन के कारण जो है गंदा होता है, यह इसका उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर चौदह देखेंगे, चार्ल्स के नियम का अचर है। तो जो चार्ल्स के नियम का अचर जो है वह दाब जो है यही कांस्टेंट होता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखेंगे, बोरेक्स अयस्क है। तो बोरेक्स जो है वह सोडियम का अयस्क है। क्वेश्चन नंबर सोलह देखेंगे, घास में कौन सा अम्ल होता है? तो सभी जानते हैं कि घास में बेंजोइक अम्ल होता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखेंगे, हाइड्रोजन बम का आविष्कारक है। तो हाइड्रोजन बम के आविष्कारक जो है एडवर्ड टेलर है। क्वेश्चन नंबर अठारह देखेंगे, आवर्त सारणी में वर्ग के ऊपर से नीचे जाने पर इलेक्ट्रॉन प्रीति का मान क्या होगा? तो उसका मान जो है वह घटता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखेंगे, हवाई जहाज के ढांचा बनाने में निम्नलिखित में से किस मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है? तो उसमें जो है वह मैगलेन मैग्नेलियम का उपयोग किया जाता है हवाई जहाज के ढांचा बनाने में। क्वेश्चन नंबर बीस देखेंगे, एक्वा रेजिया मिश्रण है। तो एक्वा रेजिया मिश्रण जो है वह हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल का होता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखेंगे कि आधुनिक चिकित्सा शास्त्र का जनक माना जाता है। तो आधुनिक चिकित्सा शास्त्र का जनक हिपोक्रेटिस को माना जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस देखेंगे, स्ट्रोमा निम्नलिखित में से किस कोशिकांग में उपस्थित रहता है? तो स्ट्रोमा जो है वह लव लवक में उपस्थित रहता है। क्वेश्चन नंबर तेईस देखेंगे, म्यूटोन इकाई है। तो जो म्यूटोन है वह उत्परिवर्तन का इकाई है। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखेंगे, गेहूं, मक्का तथा बांस की किस कुल से संबंधित पौधा है? तो यह तीनों जो है वह ग्रेमिनेसी कुल के पौधे होते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखेंगे, पुष्प का नर भाग है। तो जो पुष्प का नर भाग है वह पुंकेसर कहलाता है। आपको बताते चलें कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कुछ देर बाद आपको एक घंटे बाद हम आपको बी पी एस सी अड़सठवीं के लिए एक practice set आपको अवेलेबल करवाएंगे एक घंटे बाद ही, ठीक है, आज ही के दिन, ठीक है, ओके। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखेंगे कि बालू में उगने वाले पौधे को कहा जाता है। तो जो बालू में उगते हैं पौधे उनको सेमोफाइट्स कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखेंगे, काइटन, डोरिस इत्यादि किस संघ का जीव है? तो ये सभी जो हैं वह मोलास्का संघ के जीव हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखेंगे, वसा का इमल्सीकरण जो है निम्नलिखित में से किस अंग में होता है? तो वसा का इमल्सीकरण यह पित्ताशय में होता है।
क्वेश्चन नंबर उनतीस देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु से नहीं होता है? तो विषाणु से नहीं होने वाले रोग जो है वह गेनोरिया है। गेनोरिया जो है यह जीवाणु से होता है। किससे होता है? जीवाणु से होता है। क्वेश्चन नंबर तीस देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन की कमी से मनुष्य में बौनापन होता है? तो बौनापन जो है यह एस टी एच हार्मोन की कमी से होता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प असत्य है? तो इन सभी में जो है वह सलाहकार प्रधानमंत्री पी के मिश्रा है, यह गलत है। जबकि करंट का क्वेश्चन है ये कि कैबिनेट सचिव राजीव गाबा है, वित्त सचिव टी वी सोमनाथन है, गृह सचिव अजय कुमार भल्ला है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखेंगे, निम्नलिखित में से किस राज्य में बाडा कोल्लम चावल का जीआई टैग दिया गया है? तो बाडा कोल्लम चावल को जो है यह महाराष्ट्र सरकार ने जीआई टैग दिया है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखेंगे कि हाल ही के दिनों में जनजातियों का विश्व कोष जारी करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो इनमें जो है पहला राज्य वह उड़ीसा बना है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखेंगे, काकाडू सैन्य अभ्यास 2022 भारत और किस देश के बीच हुआ है? तो जो काकाडू सैन्य अभ्यास है वह भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होता है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखेंगे कि अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी निम्न में से कौन सा देश करेगा? तो इसकी मेजबानी जो है वह भारत करेगा, अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखेंगे, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में प्रथम स्थान पर बेलारूस को प्राप्त हुआ है, जबकि भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का स्थान जो है वह एक सौ सातवां है, पहले एक सौ एकवां स्थान पे था, अभी वर्तमान में एक सौ सातवां स्थान पे है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखेंगे, हाल ही में कौन सा देश जो है जुलजान रॉकेट का अंतरिक्ष में लॉन्च किया है? तो जुलजान रॉकेट जो है यह ईरान के द्वारा लॉन्च किया गया है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखेंगे कि हाल ही में कौन सा राज्य जो है दुर्गावती टाइगर रिजर्व को नए टाइगर रिजर्व के रूप में मान्यता दिया है? तो इसे जो है मध्य प्रदेश ने दिया है। क्वेश्चन नंबर उनचालीस देखेंगे, मेजर ध्यानचंद पुरस्कार 2022 जो है शरत कमल अंचत को दिया गया है, इसका संबंध किस खेल से है? तो इनका जो है टेबल टेनिस से संबंध है, किनका? शरत कमल अंचत का, जो कि मेजर ध्यानचंद पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है इनको। क्वेश्चन नंबर बयालीसवां देखेंगे, बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत को सर्वाधिक पदक प्राप्त हुआ, तो सर्वाधिक पदक जो है वह कुश्ती में प्राप्त हुआ है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखेंगे, क्वीन ऑफ फायर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो जो क्वीन ऑफ फायर नामक पुस्तक के लेखक जो है वह देविका रंगाचारी हैं। क्वेश्चन नंबर बयालीस, विश्व मधुमेह दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो जो विश्व मधुमेह दिवस है वह चौदह नवंबर को मनाया जाता है, विश्व मधुमेह दिवस। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस देखेंगे कि हाल में तमपारा झील को रामसर साइट में शामिल किया गया है, यह किस राज्य में है? तो तमपारा झील जो है यह उड़ीसा राज्य में है। क्वेश्चन नंबर चवालीस देखेंगे, भारत सरकार द्वारा डिजिटल रेडियो लॉन्च करने का लक्ष्य निर्धारित है, तो जो डिजिटल रेडियो है वह 2024 में भारत में लॉन्च कर दिया जाएगा।
क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा किस वर्ष को शांति एवं विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है? तो इसे जो है वह 2021 को संयुक्त राष्ट्र द्वारा जो है शांति एवं विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है। क्वेश्चन नंबर छियालीस देखेंगे, कॉर्बिलोन कप का संबंध किस खेल से है? तो यह जो कॉर्बिलोन कप है यह टेबल टेनिस से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस देखेंगे, टाइम कीपर शब्दावली किस खेल से संबंधित है? तो जो टाइम कीपर शब्दावली है वह कुश्ती से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखेंगे कि मुद्रा वह वस्तु है जिसे वस्तुओं का मूल्य चुकाने तथा अन्य प्रकार के व्यावसायिक दायित्व को निपटाने के लिए व्यापक रूप से स्वीकार किया जाता है। मुद्रा के संबंध में यह परिभाषा किस विद्वान के द्वारा दिया गया था? तो रॉबर्टसन के द्वारा यह दिया गया था। क्वेश्चन नंबर उनचास देखेंगे कि वॉल स्ट्रीट जो है किसका नाम है? तो न्यूयॉर्क का स्टॉक एक्सचेंज को जो है वॉल स्ट्रीट कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर पचास देखेंगे कि जानकी रमन समिति किस विषय से संबंधित है? तो जानकी रमन समिति का संबंध जो है वह प्रतिभूति घोटाला से है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा नवपाषाणकालीन बस्ती नहीं है? तो नवपाषाणकालीन बस्ती जो है वह सराय नहार राय नहीं है, जबकि लंघनाज है, चिरांदाज है, पोचमपल्ली है। क्वेश्चन नंबर बावन देखेंगे कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो आर्यों का आरंभ जो जीवन कृषि पर आधारित है, तो यह बिल्कुल ही जो है कि सही है। आर्यों के आरंभिक इतिहास की जानकारी का मुख्य स्रोत ऋग्वेद है, तो यह भी सही है। तो इसका राइट आंसर एक और दो हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन देखेंगे, प्रथम जैन संगीति के पाटलिपुत्र में आयोजित हुआ था, उस समय वहाँ के शासक कौन थे? तो वहाँ के शासक जो है उस समय चंद्रगुप्त मौर्य थे। क्वेश्चन नंबर चौवन देखेंगे, मूर्ति पूजा का आरंभ माना जाता है, तो जो मूर्ति पूजा का आरंभ है वह कुषाण काल से माना जाता है। क्वेश्चन नंबर पचपन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी साहित्य जो है गुप्तकालीन है, यानी कि गुप्त काल में लिखी गई है? तो मृच्छकटिकम जिसके लेखक शूद्रक हैं, यह गुप्त काल में लिखी गई थी। क्वेश्चन नंबर छप्पन देखेंगे, सल्तनत काल का सबसे पढ़ा लिखा विद्वान शासक जो धार्मिक दृष्टि से उदार व सहिष्णु था, तो वह कौन था? तो वह जो है मोहम्मद बिन तुगलक था। क्वेश्चन नंबर संतावन देखेंगे, कृष्ण का अवतार किस संत को माना जाता है? तो कृष्ण का अवतार जो है वह चैतन्य महाप्रभु को माना जाता है। क्वेश्चन नंबर अंठावन देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन से मुगल शासक ने यह लिखा कि भारतीय मरना जानते हैं लड़ना नहीं? तो वह मुगल शासक कोई और नहीं था, चमन बाबर था। क्वेश्चन नंबर उनसठ देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लॉर्ड कैनिंग से संबंधित नहीं है? तो लॉर्ड कैनिंग से संबंधित नहीं है तो विधवा पुनर् अधिनियम का लागू होना यह लॉर्ड कैनिंग से है। महालेखा परीक्षा के पद का सृजन यह भी लॉर्ड कैनिंग से है, जबकि वुड डिस्पैच लागू होना यह लॉर्ड कैनिंग से नहीं है। पोर्टफोलियो प्रणाली की शुरुआत यह भी लॉर्ड कैनिंग से है। तो इसका right answer option number C हो जाएगा। तो बात करते हैं कि बोर्ड डिस्पैच लागू होने पे, तो यह लागू जो है अठारह सौ चौवन के दरमियान में हुआ था। इस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Dalhousie. Lord Dalhousie, note कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर साठ देखेंगे, ताना भगत आंदोलन से प्रभावित क्षेत्र था। तो जो ताना भगत आंदोलन से प्रभावित क्षेत्र है वह बिहार था। क्वेश्चन नंबर इकसठ देखेंगे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हुई थी। तो अठारह सौ सत्तावन क्रांति की शुरुआत जो है बिस्वा एन आई के थ्रू हुआ था। क्वेश्चन नंबर बासठ देखेंगे कि रिडल्स इन हिंदुइज्म के लेखक हैं। तो इसके लेखक जो हैं वह बी आर अंबेडकर हैं, रिडल्स इन हिंदुइज्म पुस्तक के लेखक। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखेंगे कि कौन सा विकल्प गलत है। तो इनमें से कौन सा विकल्प गलत है? तो Indian association S N Banerjee ने लिखा सही है, शारदा सदन रमाबाई बिल्कुल सही है, स्वतंत्र श्रमिक पार्टी नारायण मल्हार ये गलत है, बहिष्कृत हितकारिणी सभा बी आर अंबेडकर के द्वारा यह भी बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ देखेंगे, खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व बिहार से किसने किया था? तो बिहार से जो है मजहर उल हक के द्वारा खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किया गया था। क्वेश्चन नंबर पैंसठ देखेंगे, महात्मा गांधी द्वारा स्थापित नटाल कांग्रेस का स्थापना वर्ष है। तो अठारह सौ चौरानवे में जो है नटाल कांग्रेस की स्थापना महात्मा गांधी के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर छियासठ देखेंगे, अगाती हवाई अड्डा स्थित है। तो जो अगाती हवाई अड्डा है यह लक्षद्वीप में अवस्थित है, अगाती हवाई अड्डा लक्षद्वीप में। क्वेश्चन नंबर सड़सठ देखेंगे, ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है। तो ब्रह्मपुत्र नदी जो है यांगयाप दर्रा से भारत में प्रवेश करती है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ देखेंगे, राष्ट्रीय जलमार्ग छः किस नदी पर है? तो राष्ट्रीय जलमार्ग छः जो है यह बराक नदी पे है। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर देखेंगे, बालमुरी जलप्रपात किस राज्य में अवस्थित है? तो जो बालमुरी जलप्रपात है वह कर्नाटक राज्य में अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर सत्तर देखेंगे कि ग्रीष्म ऋतु में आने वाली फलों वाली बौछार वर्षा से लाभान्वित राज्य मुख्यतः है। तो मुख्य रूप से राज्य जो है वह केरल है, ग्रीष्म ऋतु में आने वाली फलों वाली बौछार वर्षा से। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर देखेंगे, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो जलोढ़ मृदा में पोटास एवं चूने की अधिकता होती है तथा इसमें मृदा स्तर जो है नहीं पाया जाता है, तो ये बिल्कुल सही है। जलोढ़ मृदा को चार भागों में वर्गीकृत किया गया, तो लगभग ये भी सही है। इसका right answer option number C हो जाएगा, एक और दो दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर देखेंगे, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पतियों का घर कहा जाता है। तो कौन किसे कहा जाता है? तो अंडमान निकोबार को कहा जाता है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनस्पति का घर। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर देखेंगे, मकरौनी कौन सी फसल की किस्म है? तो मकरौनी जो है वह गेहूं की किस्म है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर देखेंगे, भारत में पशु की गणना आयोजित होती है प्रत्येक कितने वर्ष में? तो पशु की गणना जो है प्रत्येक पाँच वर्ष में की जाती है।
क्वेश्चन नंबर पचहत्तर देखेंगे, पश्मीना ऊन की पर प्राप्ति होती है, तो जो पश्मीना ऊन है यह बकरी से प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर देखेंगे, ईगल नेस्ट वन्यजीव अभ्यारण्य अवस्थित है, तो ईगल नेस्ट वन्यजीव अभ्यारण्य जो है यह अरुणाचल प्रदेश में अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी गर्म जलधारा प्रशांत महासागर की धारा है? तो सुसीमा जलधारा जो है यह प्रशांत महासागर की जलधारा है। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर देखेंगे, दस्ते एक काबिरा तथा दस्ते लूट मरुस्थल किस देश में है? तो दस्ते काबिरा और दस्ते लूट मरुस्थल जो है यह ईरान में अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर उनासी देखेंगे, सतकोसिया बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो सतकोसिया बाघ अभ्यारण्य जो है यह उड़ीसा राज्य में अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर अस्सी देखेंगे, पाखो पीला किस राज्य की लोक नृत्य है? तो पाखो पीला जो है यह मिजोरम राज्य की लोक नृत्य है। क्वेश्चन नंबर इक्यासी देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी महिला संविधान सभा की सदस्य नहीं रही है? तो कौन सी नहीं रही है? तो वह उषा मेहता जो है यह नहीं रही है। बाकी सरोजिनी नायडू, पूर्णिमा बनर्जी और रेणुका राय तीनों रही है। अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है तो उससे भी जुड़ें ताकि इसका पीडीएफ आपको दो चार दिनों में प्राप्त हो सके। क्वेश्चन नंबर बेरासी देखेंगे, लोकतांत्रिक व्यवस्था से अभिप्राय है, तो जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है उससे जो है वह शासन जो है संचालन की संपूर्णता जनता के पास होती है, यही लोकतांत्रिक का मतलब है या फिर लोकतंत्र का मतलब है। क्वेश्चन नंबर तिरासी देखेंगे, निम्नलिखित में से किस देश के नागरिक को आई आई सी आई यानी कि ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया में शामिल नहीं किया गया है? तो किसे नहीं किया गया है? तो वह बांग्लादेश को शामिल नहीं किया गया है। तो इसका right answer option number D हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौरासी देखेंगे, सहकारी समिति का गठन करना कौन सा मौलिक अधिकार है? तो वह जो है स्वतंत्रता का अधिकार है सहकारी समिति का गठन करना। क्वेश्चन नंबर पचासी देखेंगे, प्रधानमंत्री की नियुक्ति एवं अन्य मंत्रीगण की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति की शक्तियों में कौन सा है? तो जो राष्ट्रपति की शक्तियों में यह जो है कार्यपालिका का शक्ति है। क्वेश्चन नंबर छियासी देखेंगे, अनुच्छेद 132 उच्चतम न्यायालय को शक्ति प्रदान करता है, तो कैसी शक्ति प्रदान करता है? अपीलीय अधिकारिता की शक्ति प्रदान करता है। वीडियो को दो बार देखने के बाद जो है सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो सभी से अपील है कि वीडियो दो तीन बार देख लें जिससे कि किसी प्रकार का डाउट नहीं रहे आपको किसी भी प्रश्न में। और वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा सेट जल्दी आपको प्रोवाइड नहीं हो पाएगा यूट्यूब चैनल पे। क्वेश्चन नंबर सतासी देखेंगे, व्यापार, वाणिज्य एवं समागम की स्वतंत्रता का प्रावधान किस देश से गृहीत किया गया है? तो इसे जो है वह ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। किसे? व्यापार, वाणिज्य, समागम की स्वतंत्रता का प्रावधान। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी देखेंगे, निम्नलिखित में से किस राज्य में पंचायती राज व्यवस्था लागू नहीं है? तो यह भी बहुत बड़ा बात है कि मिजोरम में अभी तक जो है पंचायती राज व्यवस्था नहीं है, जबकि मणिपुर, त्रिपुरा, असम में यह व्यवस्था लागू है। क्वेश्चन नंबर नवासी देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय राजनीतिक पार्टी नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो वह जो है समाजवादी पार्टी नहीं है, जबकि बहुजन पार्टी है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी है, तो तृणमूल कांग्रेस है। क्वेश्चन नंबर नब्बे नब्बे देखेंगे, लोकपाल के अध्यक्ष व सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र क्या है? तो लोकपाल के लिए उम्र जो है वह है पैंतालीस वर्ष किया गया है न्यूनतम उम्र। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे देखेंगे कि अंतर्राज्यीय परिषद की बैठक की अध्यक्षता किया जाता है, तो इस बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बानवे देखेंगे, भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए अधिकार की नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे, यह प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो यह जो प्रावधान है वह भारत के अनुच्छेद नंबर 350 के बी में है। क्या? भाषाई अल्प अल्पसंख्यकों के अधिकार की नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे, यह प्रावधान। क्वेश्चन नंबर तिरानवे देखेंगे कि निम्नलिखित राज्यों में असत विकल्प का चयन करें, तो इसमें असत कौन सा है वह देखते हैं। महाराष्ट्र में विधानसभा की दो सौ अठासी सीट है, बिल्कुल सही है। कर्नाटक में 230 सीट, यह गलत है। राजस्थान में 200 सीट है, यह बिल्कुल सही है। गुजरात में एक सौ बेरासी सीट है विधानसभा की, यह भी बिल्कुल सही है। तो कर्नाटक में कितना सीट है? तो 224 सीट है, नोट कर लीजिएगा विधानसभा की। क्वेश्चन नंबर चौरानवे देखेंगे, लोक लेखा समिति के मित्र, गाइड एवं मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है, तो किसके रूप में कार्य करता है? तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के रूप में कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर पंचानवे देखेंगे, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग की स्थापना किस संविधान संशोधन के तहत हुआ है? तो इसमें किस संविधान संशोधन के तहत हुआ है? तो निन्यानवा संविधान संशोधन 2014 के तहत। क्वेश्चन नंबर छियानवे देखेंगे, यह मैथ का प्रश्न है, इसे आप बना करके आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। राइट आंसर एक सौ अठहत्तर हो जाएगा। एक सौ संतानवे का जो है कि राइट आंसर देख लीजिए, क्वेश्चन पढ़ लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसका राइट आंसर एक सौ चौवालीस हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अंठानवे का देख लीजिए, पढ़ लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और इसका भी राइट आंसर जो है वह ग्यारह सौ हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और सौ का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, दोनों का आंसर हम आपको कमेंट दे देते हैं। वीडियो को तब तक आप जो है शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे टेलीग्राम से जुड़िए ताकि आपको पीडीएफ चार पाँच दिनों में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। तो निन्यानवे का भी राइट आंसर जो है तीन सौ पच्चीस हो जाएगा और सौ का राइट आंसर जो है वह ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।